जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सबका Rkstudy_planet में। आज हम लोग धातु एवं अधातु चैप्टर का जो कि साइंस से है उसका आज हम लोग प्रश्न उत्तर करने वाले हैं। और यहाँ पे सबसे पहले जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पे है, उसको पहले सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास जो है वो चार क्वेश्चन है, एक दो तीन और चार, ठीक है। इन चारों क्वेश्चनों को जो है सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को जो है सक्रियता श्रेणी जो हम लोग पढ़े थे उसको एक बार फिर से रिवाइज करना होगा। उसके बाद हम लोग इस इन सारे क्वेश्चनों को जो अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले जो है सक्रियता श्रेणी के बारे में जान लेते हैं। देखिए उसका एक ट्रिक है सक्रियता श्रेणी को याद रखने का, पोसो कैमेग एल जी आल जी आल ए हाइड्रोजन कॉपर मासिको, ठीक है, हाइड्रोजन कॉपर मासिको, यहाँ पे हाइड्रोजन होगा, ठीक है, हाइड्रोजन, उसके बाद फिर कॉपर और फिर मासिको, ठीक है। ये लाइन सिर्फ आप याद रखिए तो आप इन सारे क्वेश्चनों को आसानी से कर पाएंगे और आपको आगे भी काम देगा, ठीक है। तो पोसो कैमेग एल जी आल ए मासिको, ठीक है, पोसो कैमेग एल जी आल ए हाइड्रोजन कॉपर मासिको, कैसे कर सकते हैं? देखिए पो से क्या हो गया पोटेशियम, ठीक है, पो से हो गया पोटेशियम। उसके बाद यहाँ पे है देखिए सो से क्या हो गया सोडियम, ठीक है, सो से हो गया यहाँ पे सोडियम। उसके बाद है के से हो गया कैल्शियम, मैग से हो गया मैग्नीशियम, ठीक है। उसके बाद है एल से हो गया एल्युमिनियम, जी से हो गया जिंक, ठीक है, आर से हो गया आयरन यानी कि एफ ई। उसके बाद ले, ले से हो गया लेड, ठीक है, यानी कि पी बी लेड, ठीक है। उसके बाद हो गया हाइड्रोजन, फिर है कॉपर, उसके बाद है मासिगो यानी मा से हो गया मरकरी मतलब कि एच जी, सी से हो गया सिल्वर और गो से हो गया गोल्ड यानी कि ऑरम, ठीक है। ये जो है सक्रियता श्रेणी है, यहाँ पे हम लिख दिए हैं। यहाँ पे इसका मतलब ये हो गया कि जो ऊपर में धातुएं हैं वो अधिक सक्रिय है, यानी कि यह जो है किसी तत्व या किसी दूसरे तत्व से जो है वो जल्दी से अभिक्रिया कर लेती है, और नीचे जो धातुएं हैं वो जल्दी अभिक्रिया नहीं करती है। तो ये जो है सक्रियता श्रेणी के को हम यहाँ पे लिख दिए हैं। अब देखिए इन क्वेश्चनों को हम लोग कैसे आसानी से इसको सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया जैसे कि यहाँ पे देखिए सोडियम जो है वो कैल्शियम को विस्थापित कर सकता है, लेकिन कैल्शियम जो है वो सोडियम को विस्थापित नहीं कर पाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पे पोटेशियम जो है वो सोडियम को विस्थापित कर पाएगा, लेकिन सोडियम जो है वो पोटेशियम को विस्थापित नहीं कर पाएगा, क्योंकि सक्रियता श्रेणी में पोटेशियम जो है वो सोडियम से ऊपर है, ठीक है। इसका मतलब यही हो गया। अब देखते हैं यहाँ पे पहला जो क्वेश्चन है हमारे पास कि निम्न में से कौन सा युगल यानी कि कौन सा जोड़ा जो है वो विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है, यानी कि कौन सा जो यहाँ देखिए यहाँ पे जो है दो धातु हमारे पास है, देखिए एक सोडियम धातु और यहाँ पे कॉपर धातु। तो एन ए सी एल में एन ए को कौन विस्थापित कर पाएगा? क्या कॉपर जो है वो एन ए सी एल में एन ए यानी कि सोडियम धातु को विस्थापित कर पाएगा? उसी प्रकार यहाँ पे देखिए मैग्नीशियम जो है, मैग्नीशियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड में मैग्नीशियम धातु है, तो क्या एल्युमिनियम जो धातु है वो मैग्नीशियम धातु को विस्थापित कर पाएगा? इन्हीं प्रश्नों को जो है यहाँ पे सॉल्व करना है।
तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, देखिए यहाँ पे कॉपर को विस्थापित करना है सोडियम को, ठीक है। कॉपर जो है उसको किसको विस्थापित करना है, सोडियम को। देखिए कॉपर यहाँ पे है, ठीक है, और सोडियम कहाँ पे है, तो सो यहाँ पे है और सोडियम यहाँ पे है। देखिए सोडियम, तो कॉपर क्या है सोडियम को विस्थापित कर पाएगा? बिल्कुल नहीं कर पाएगा, क्योंकि सोडियम जो है वो कॉपर को विस्थापित तो कर सकता है, लेकिन कॉपर जो है वो सोडियम को विस्थापित नहीं कर पाएगा, क्योंकि सक्रियता श्रेणी में सोडियम जो धातु है वह सबसे ऊपर में है और उसके नीचे है कॉपर, ठीक है। तो यह आंसर, यह जो इसका आंसर होगा ये नहीं होगा। दूसरा देखते हैं दूसरा ऑप्शन में, तो मैग्नीशियम क्लोराइड क्या एल्यूमिनियम धातु को भी, मैग्नीशियम क्लोराइड में एल्यूमिनियम जो है क्या मैग्नीशियम को विस्थापित कर पाएगा? तो देखते हैं यहाँ पे मैग्नीशियम जो है कहाँ है, मैग्नीशियम यहाँ पे है, ठीक है, और यहाँ पे देखते हैं एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम कहाँ पे है, एल्यूमिनियम देखते हैं तो यहाँ पे एल्यूमिनियम यहाँ पे है, ठीक है। तो एल्यूमिनियम जो है क्या मैग्नीशियम को विस्थापित कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, क्योंकि मैग्नीशियम ऊपर में है जबकि एल्यूमिनियम जो है कहाँ है, नीचे है, ठीक है। होना चाहिए कि एल्यूमिनियम ऊपर होगा और मैग्नीशियम जो है नीचे होगा तो ये विस्थापित कर पाएगा, ठीक है, यानी तब यहाँ से मैग्नीशियम को विस्थापित कर पाएगा करके और यहाँ पे एल्यूमिनियम क्लोराइड बना सकता है, तो यह भी नहीं होगा। F E S O four में यहाँ पे देखते हैं silver, F E S O four silver, F E S O four यानी कि फेरस सल्फेट है, फेरस सल्फेट में सिल्वर जो है क्या फेरस को विस्थापित कर पाएगा? तो यहाँ पर भी देखते हैं तो नहीं कर पाएगा, क्योंकि सिल्वर जो है वो नीचे है और एफ ई जो है यानी लोहा जो है वो ऊपर है, ठीक है। तो ये इसको तो विस्थापित कर देगा, आयरन जो है वो सिल्वर को विस्थापित कर देगा, लेकिन सिल्वर जो है आयरन को विस्थापित नहीं कर पाएगा, ये इसका आंसर नहीं होगा। उसका देखते हैं, उसके बाद देखते हैं अगला, तो ए जी एन ओ थ्री है यानी कि सिल्वर नाइट्रेट में क्या कॉपर धातु जो है वो सिल्वर नाइट्रेट में सिल्वर को विस्थापित कर पाएगा? तो देखिए सिल्वर जो है वह यहाँ पे है और कॉपर को देखते हैं तो कॉपर ऊपर में है, ठीक है। तो कॉपर जो है वो सिल्वर को जरूर विस्थापित कर देगा, क्योंकि ये जो है सक्रियता श्रेणी में कॉपर जो है वो सिल्वर के ऊपर आता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा डी। आगे देखते हैं हम लोग, लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाया जा सकता है। क्वेश्चन है कि लोहे के फ्राइंग पैन, ठीक है, यहाँ पे आप एक क्या है फ्राइंग पैन है जिसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी चीज़ को पका सकते हैं, रसोई घर में इसका यूज होता है। तो क्या लोहे के फ्राइंग पैन को हम लोग जंग से बचा सकते हैं? और यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है कि उसको कैसे बचा सकते हैं, तो ग्रीस लगा करके, पेंट लगा करके, जिंक का परत चढ़ा करके यानी गैल्वेनाइजिंग करके। तो हमने पढ़ा था कि जंग से बचाया जा सकता है तीनों विधि के द्वारा, लेकिन यहाँ पे देखिए कि लोहे का जो है वो फ्राइंग पैन है, एक ऐसा सामान है जिसका हम लोग खाने के लिए जो है इसमें खाना जो है बनता है, रसायन फ्राइंग पैन में किसी चीज़ को पकाया जाता है। तो अगर हम लोग उसमें ग्रीस लगा देंगे तो ग्रीस से क्या होगा, जंग से तो बच जाएगा लेकिन हमारे लिए हानिकारक हो जाएगा, ठीक है। ग्रीस लगा देंगे तो क्या हो जाएगा कि हमारे लिए हानिकारक हो जाएगा, जंग से तो वो बच जाएगा लेकिन हमारे लिए हानिकारक हो जाएगा, क्योंकि ग्रीस जो है वो क्या है तो पेट्रोलियम का ही एक उत्पाद है, तो ये जो है हमारे शरीर में जो है हानि पहुंचा सकता है। तो ग्रीस को लगाकर हम लोग फ्राइंग पैन को जंगले से बचा नहीं सकते, बचा तो सकते हैं लेकिन ये हमारे लिए हानिकारक हो जाएगा, ठीक है, ये नहीं होगा। उसके बाद देखते हैं पेंट लगाकर, पेंट लगाकर ही बचा सकते हैं, लेकिन जब हम लोग क्या करेंगे उसमें किसी तरह का सामान जो है, किसी तरह का खाद्य पदार्थ को अगर पकाएंगे फ्राइंग पैन में तो ये पेंट जो है पिघल जाएगा और इसका जो है मात्रा, थोड़ा सा भी मात्रा अगर हमारे शरीर में आ जाता है पेंट का तो फिर ये भी हानिकारक हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन है जिंक का परत चढ़ा करके। तो देखिए जिंक जो है, जिंक का परत चढ़ा देना लोहे के ऊपर क्या कहलाता है, गैल्वेनाइजिंग कहलाता है। तो सही बात है, हम लोग अगर लोहे के ऊपर गैल्वेनाइजिंग कर देते हैं, ठीक है, तो ये जो है बहुत ही लोहे को जो है उसका परत बना देता है, वो परत जो है क्या होता है, बहुत ही मजबूत होता है, ठीक है, बहुत ही मजबूती से जो है लोहे को जो है, लोहे के ऊपर जो है ये जकड़ा होता है, बहुत अच्छा से ये उसके ऊपर चिपका होता है। तो हम लोग गैल्वेनाइजिंग करके लोहे के फ्राइंग पैन को जंग लेने से बचा सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। आगे देखते हैं, कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला भौतिक निर्मित करता है, यह यौगिक जल में विलय है, यह तत्व क्या हो सकता है? ठीक है, देखिए इसका जो आंसर होगा, इसको सॉल्व करने से पहले हम लोग जो है पढ़े थे किसके बारे में, आयनिक यौगिक के बारे में पढ़े थे, ठीक है। आयनिक यौगिक क्या था कि वैसा यौगिक था जो क्या आयनों के आदान प्रदान से मिलकर के बनते हैं और इनके बीच जो रासायनिक बंधन होता है वह काफ़ी मजबूत होता है। और यह जो है ऐसे जो यौगिक होते हैं, यानी कि आयनिक यौगिक जो होते हैं वो ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया कर लेते हैं और उनका गलनांक भी और क्वथनांक दोनों जो है वो ऊंच होता है, ठीक है। और ये जो है जल में भी घुलनशील होते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं कि कौन सा ऐसा धातु है, कौन सा ऐसा धातु है जो रासायनिक बंधन के द्वारा जो है बनते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें से देखिए कि जितना भी ऊपर में आने वाले धातु हैं वो अधिकतर जो है क्या होती है, आयनिक यौगिक ही होते हैं, ठीक है। जो ऊपर में आने वाले धातुएं होते हैं क्या होते हैं, आयनिक यौगिक होते हैं। इनका इतना, इनका जो है रासायनिक बंधन जो होता है वो काफ़ी मजबूत होता है, गलनांक भी ऊंच होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि देखिए कार्बन तो धातु नहीं है, ठीक है। यहाँ पे सिलिकॉन जो है वह भी धातु नहीं है, क्या सिलिकॉन जो है ये क्या है, सेमीकंडक्टर है, अर्धचालक है, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन तो नहीं होगा। अब देखते हैं हम लोग लोहा के बारे में, ठीक है। लोहा जो है ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर लेता है और उसका ऑक्साइड बना लेता है, लेकिन लोहा जो है उसका ऑक्साइड जो है जब बना लेता है तो यह जल में घुलनशील नहीं होता है, जल में यह घुलता नहीं है। तो देखिए कैल्शियम जो है, कैल्शियम ये कहाँ पे है, सक्रियता श्रेणी में ऊपर भी है, और यह क्या है, एक यह एक इसका गलनांक जो होता है वो ऊंच होता है और यह एक आयनिक यौगिक भी है, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा, कैल्शियम हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, कैल्शियम। कैल्शियम जो है जब ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर लेगा तो कैल्शियम ऑक्साइड का निर्माण कर लेगा। इसके ऑक्सीजन और कैल्शियम के बीच रासायनिक बंधन काफ़ी मजबूत होंगे क्योंकि ये आयनिक बंधन से मिलकर के बनते हैं। इनका गलनांक भी क्या होगा, ऊंच होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम। अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, खाद्य पदार्थों के डिब्बे पर जिंक के बजाय टीन का लेप क्यों लगा होता है या फिर लेप होता है? क्योंकि टीन की अपेक्षा जिंक अधिक महंगा है, टीन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक है, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है, या फिर टीन की अपेक्षा जिंक कम अभिक्रियाशील है। अभी देखिए यहाँ पे जो है जिंक की अपेक्षा, टीन की अपेक्षा जिंक महंगा है या फिर इसका गलनांक अधिक है, इससे इसका कोई लेना देना नहीं है। देखिए यहाँ पे टीन और जिंक में देखते हैं, देखिए यहाँ पे टीन, टीन में और जिंक में अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे जिंक जो है वह टीन से अधिक अभिक्रियाशील है। यानी कि अगर यहाँ पे देखा जाए कि कंपैरिजन अगर हम लोग करेंगे तो जिंक और टीन में, ठीक है, जिंक और टीन में अधिक अभिक्रियाशील जो होगा वो क्या होगा, तो जिंक होगा, ठीक है। इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि जिंक के बजाय हम लोग टीन का, ठीक है, टीन का डिब्बा का यूज करते हैं, ताकि अगर हम लोग जिंक का पदार्थ में अगर जिंक के अगर बर्तन में, जिंक के डिब्बा में अगर हम लोग खाद्य पदार्थ को रखेंगे तो वह खाद्य पदार्थ को विषाक्त कर देगा, ठीक है, खाद्य पदार्थ को खराब कर देगा, क्योंकि ये अधिक अभिक्रियाशील है तो वह खाद्य पदार्थों से अभिक्रिया कर लेगा, ठीक है। तो इसलिए हम लोग इसमें टीन का उपयोग करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर की टीन की अपेक्षा जिंक जो है अधिक अभिक्रियाशील है, इसलिए हम लोग टीन के डब्बा का यूज करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। प्रश्न पाँच है, आपको एक हथौड़ा, बैटरी, बल्ब, तार एवं स्विच दिए हैं, इसका उपयोग कर धातु व अधातु के नमूनों के बीच विभेद कैसे करेंगे, ये प्रश्न दिया गया है आपको। तो यहाँ पे कुछ नमूना है, यानी कि कुछ सामान दिया गया है और उसमें से कुछ उसका परीक्षण करने के लिए वह धातु है या अधातु है, इसको चेक करने के लिए हम लोगों के पास यहाँ पे दिया गया है हथौड़ा है, हथौड़ा, बैटरी है, ठीक है, तार है, फिर स्विच है, ठीक है, और फिर बल्ब है। इतना सारा चीज़ दिया गया है और इसी से हमको चेक करना है कि कौन कौन सा चीज़ जो है धातु है या फिर कौन कौन सा चीज़ जो है वह अधातु है, ठीक है। तो देखिए हम लोगों ने पढ़ा है कि जितना भी धातु वाला चीज़ होगा, ठीक है, जितना भी धातुएं होंगी उनको अगर हम लोग हथौड़े से पीटते हैं तो वह उसको चादर के रूप में बदल सकते हैं, ठीक है। वो टूट, उसको अगर पीटेंगे तो उसको टूटने पर वह जो है टुकड़ा टुकड़ा में बटेगा नहीं, बल्कि वह चपटा हो जाएगा और वह पूरा एकदम फैल जाएगा, ठीक है, यानी कि वह चादर के रूप में बदल जाएगा। तो हथौड़ा से हम लोग क्या करेंगे, उसको पीट करके देखेंगे। अगर पीटने पर कोई भी वस्तु जो है वो फैल जाती है या फिर चपटी हो जाती है, चादर के रूप में बदल जाती है, यानी कि वह धातु है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे तार, बल्ब, बैटरी और स्विच दिया गया है, ठीक है। तो इससे हम लोग एक विद्युत परिपथ बना सकते हैं, ठीक है। बैटरी को, तार को, बैटरी, तार और बैट स्विच से हम लोग क्या कर सकते हैं, तो एक परिपथ बना सकते हैं। जैसे कि अगर हमारे पास बैटरी है तो यहाँ पे हम लोग बैटरी को जोड़ देंगे, ठीक है, बैटरी को अगर जोड़ देंगे तो यहाँ पे हम लोग बैटरी जोड़ देंगे, ये तार हो गया, ये बैटरी हो गया, ठीक है, ये तार हो गया, और यहाँ पे स्विच लगा देते हैं, ये स्विच हो गया, ठीक है, और यहाँ पे बल्ब लगा देते हैं, ठीक है। अब देखिए इसी के बीच में हम लोग क्या करेंगे, कुछ पदार्थों को जोड़ देंगे जो धातुएं होंगे या फिर अधातुएं होंगी। यहाँ से चेक कर सकते हैं, जो धातु होगी वह इस वह जो है अपने से विद्युत को पास होने देगी, जिससे ये बल्ब जो है वह जलने लगेगा। अगर वह अधातु होगी तो वह अपने से विद्युत को जो है पास नहीं होने देगी, तो इससे क्या हो जाएगा, ये बल्ब जो है जलेगा नहीं। तो इस तरह से हम लोग चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सा यहाँ पे दिया गया वस्तु जो है धातु है या फिर अधातु है। हाँ, थोड़ा सा पीट करके और तार बल्ब बैटरी स्विच से विद्युत परिपथ में उन उन सारे पदार्थों को लगा करके देखेंगे, जिससे करंट पास हो जाएगा वह बल्ब को जला देगा, और जिससे करंट पास नहीं होगा वो बल्ब को नहीं जला पाएगा, ठीक है। तो इससे हम लोग चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि हथौड़ा से पीटने पर धातु को चादर में बदला जा सकता है तथा इस धातु को स्विच, बैटरी, बल्ब तथा तार से जोड़ करके विद्युत संचालन किया जा सकता है। तो अगर वह विद्युत का संचालन करेगी तो वह धातु होगी, अगर वह विद्युत का संचालन नहीं करेगी तो वह क्या होगा, अधातु होगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आगे लिखेंगे कि किंतु अधातु को पीटने पर चादर में परिवर्तित नहीं किया सकता है तथा यह विद्युत का संचालन नहीं करेगी। इस तरह धातु एवं अधातु में विभेद किया जा सकता है, ठीक है। इसका आंसर ये हम लोग लिख सकते हैं। अब हम लोग अगला प्रश्न को देखते हैं। अब अगला प्रश्न है हम लोग के पास कि उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं, उदाहरण दीजिए, ठीक है। उभय मतलब होता है दोनों, धर्म मतलब होता है गुण, यानी कि वैसे धात्विक ऑक्साइड जो दोनों गुण को रखते हो। अब कौन से दोनों गुण को रखते हो, यानी कि अम्ल का गुण और क्षारक का गुण दोनों, यानी अम्ल का गुण भी प्रदर्शित करते हो और क्षारक का गुण भी प्रदर्शित करते हो, तो उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे कि ऐसे धात्विक ऑक्साइड जो अम्ल व क्षार दोनों से अभिक्रिया दोनों के साथ अभिक्रिया करते हैं, यानी वैसे धात्विक ऑक्साइड जो अम्ल और क्षार दोनों से अभिक्रिया करते हैं, अर्थात ये इन अर्थात इनका जो यौगिक होता है वो दोनों गुण को प्रदर्शित करता है। जैसे कि यहाँ पे एल्युमिनियम ऑक्साइड हो गया, ये जो है वो अम्लीय गुण को भी प्रदर्शित करते हैं और क्षारीय गुण को भी प्रदर्शित करते हैं, तो उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि दो धातुओं के नाम बताएं जो तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देंगे तथा दो धातुएं जो ऐसा नहीं कर सकती हैं, ठीक है। तो इसमें से क्या हो जाएगा, देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग को सॉल्व करने के लिए फिर वही से जो सक्रियता श्रेणी है उसको हम लोग को ध्यान रखना होगा। तो ट्रिक था पोसो कैमेग एल जी आलेड हाइड्रोजन कॉपर मासिको, ठीक है, यानी कि पोटेशियम सोडियम, ठीक है, पोसो के कैसे कैल्शियम मैग मैग्नीशियम पोसो कैमेग एल एल्युमिनियम जी आलेड यानी कि जिंक आयरन lead, zinc iron lead, hydrogen copper, मा सी गो, मा से मरकरी यानी कि एच जी, मा सी गो, सी से सिल्वर, ठीक है, और गो से क्या हो गया, गोल्ड, गोल्ड, ठीक है। अब देखिए हाइड्रोजन की बात यहाँ पे कर रहा है, यहाँ पे तनु हाइड्रोक्लोरिक, तनु मतलब अम्ल है यहाँ पे, ठीक है। तनु अम्ल से हमको हाइड्रोजन को विस्थापित करना है तो कौन कौन सी ऐसी धातुएं होंगी, तो देखिए जो भी हाइड्रोजन के ऊपर में होगा वे सारी धातुएं जो है वो क्या कर सकती है, तो हाइड्रोजन को विस्थापित कर पाएगी, क्योंकि जितने भी ऊपर जो धातुएं हैं वो हाइड्रोजन से अधिक अभिक्रियाशील है, जबकि जो नीचे धातुएं हैं वो हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन से कम अभिक्रियाशील है और ऊपर की जो धातुएं हैं वो अधिक अभिक्रियाशील है, ठीक है। देखिए हाइड्रोजन को ये सारी धातुएं जो है विस्थापित कर पाएगी, तनु अम्ल से हाइड्रोजन को ये सारी धातुएं विस्थापित कर पाएगी, तो इनमें से हम लोग कोई भी दो को लिख सकते हैं। तो यहाँ पे सोडियम और पोटेशियम और सोडियम को यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए तो कॉपर हो गया, ठीक है, कॉपर हो गया, फिर यहाँ पे पारा हो गया, या फिर यहाँ पे देखते हैं सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, तो ये सारी धातुएं जो है वो हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं कर पाएंगी, ठीक है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि जो धातुएं हाइड्रोजन के ऊपर होगी वह सारी धातुएं हाइड्रोजन को विस्थापित कर पाएगी तनु अम्ल से, और जो धातुएं हाइड्रोजन के नीचे होंगी वे हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं कर पाएंगे। तो इसका आंसर लिख सकते हैं हम लोग कि सक्रियता सारणी में उपस्थित ऐसे धातुएं जो हाइड्रोजन के ऊपर हैं उनको वे धातुएं विस्थापित कर देगी। उदाहरण के लिए पोटेशियम सोडियम हो गया, और ऐसे धातुएं जो हाइड्रोजन के नीचे है, हाइड्रोजन के नीचे है वह धा वह तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो इसका आंसर ये लिख सकते हैं हम लोग। उसके बाद हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न कि किसी धातु एम के विद्युत अपघटनी परिष्करण में आप एनोड, कैथोड एवं विद्युत अपघटन किसे बनाएंगे, ठीक है। यानी कि इसमें जो है विद्युत अपघटन करवाना है तो किसको एनोड बनाया जाएगा, किसको कैथोड बनाया जाएगा, धातु एम को क्या एनोड बनाया जाएगा या फिर कैथोड बनाया जाएगा, और वह कैसा होगा, मतलब कि एनोड जो होगा वो अशुद्ध धातु होगा या फिर कैथोड जो होगा वो अशुद्ध धातु होगा, ठीक है। इसके बारे में हमको चर्चा करना है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि विद्युत अपघटन प्रक्रिया में होता आखिर क्या है, ठीक है। तो इसमें जो है विद्युत अपघटन, यहाँ नाम से क्लियर है कि विद्युत दे करके इसमें क्या किया जाता है, तो अपघटन करवाया जाता है। मतलब इसमें से जो धातु का जो विलयन होगा, यानी कि धातु का जो लवणीय विलयन होगा उसमें से धातु को अलग करना होता है, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ पे जो है वो कॉपर धातु को जो है यहाँ पे परिष्करण दिखाया गया, ठीक है। कॉपर धातु का परिष्करण दिखाया गया, ये जो है वो कॉपर का रॉड है और ये भी जो है वो कॉपर का ही रॉड है, ठीक है, कॉपर का है। अब देखिए यहाँ पे जो है इसमें से ये जो कॉपर सल्फेट जो विलयन है, या एक यहाँ पे देखिए कॉपर जो है धातु है, तो यहाँ पे धातु का ये लवण हो गया, ठीक है, धातु का ये लवण हो गया। जब इसमें विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो यहाँ पे कॉपर जो है वह सल्फेट से जो है वो अलग होने लगता है।
अब देखिए हम लोग जानते हैं कि धातुएं जो होती है वो विद्युत रूप से धनात्मक होती है, मतलब धातुओं के पास कौन सा चार्ज होता है, धातुओं के पास जो है वो प्लस चार्ज होता है, धन आवेश, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि इसमें जो धन आवेश होगा यानी कॉपर जो होगा वो किधर आकर्षित होगा, तो ऋण आवेश की ओर। तो देखिए यहाँ पे जो है ये कैथोड जो है वो ऋण ये जो है वो ऋण सिरा होगा, ठीक है, कैथोड जो है वो ऋण सिरा होगा और वह भी पतला होगा। देखिए ये जो कॉपर है ये शुद्ध हो जाएगा जब इस सल्फेट से अलग हो जाएगा, और ये जो है चूंकि इस पर धन आवेश है तो ये ऋण आवेश की ओर आकर्षित हो जाएगा। तो इसमें से ये कॉपर जो है वो इसके ऊपर जो है यहाँ पे ये परत बना लेगा, ठीक है, कॉपर जो है इसके ऊपर परत बना लेगा। तो इस तरह हमको जो है यहाँ पे शुद्ध कॉपर जो है उसको वह शुद्धिकरण हो जाएगा। अब ये देखिए सल्फेट जो है यहाँ पे इधर आकर्षित हो जाएगा, धन की ओर आकर्षित हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है इसको अशुद्ध धातु का बनाया जाएगा, क्योंकि अशुद्धि जो है उसको कहाँ पर जमा होना है, तो एनोड पर जमा होना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग लिख सकते हैं कि एनोड जो होगा, एनोड जो होगा वह क्या होगा कि धातु के लिए आ, क्या होगा, अशुद्ध होगा, क्योंकि इसमें अशुद्धि यहाँ पर जमा होना है। और चूंकि धातुएं जो होती है विद्युत रूप से धनात्मक होती तो वह कैथोड की ओर आकर्षित होगी, तो इसमें जो है कॉपर जो है वो यहाँ पर आकर के जो है इसकी परत बना लेगा, इसके ऊपर जो है परत बना लेगा। तो इसलिए कैथोड, कैथोड को जो है वो पतला बनाया जाएगा और वह भी शुद्ध धातु को बनाया जाएगा, ठीक है। तो एनोड को अशुद्ध बनाया जाएगा, एनोड को अशुद्ध बनाया जाएगा और कैथोड को शुद्ध बनाया जाएगा, ठीक है, ताकि ये इसमें से कॉपर सल्फेट से कॉपर निकल करके किस पर आ जाए, एनोड की ओर आ जाए, क्योंकि कॉपर पर प्लस आवेश है तो प्लस जो आयन होता है वो ऋण आयन की ओर आकर्षित हो जाता है, ठीक है। तो इसमें से ये इसका आंसर हो सकता है। तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं कि देखिए यहाँ पे एम क्या है, तो एम एक धातु है, तो यहाँ पे हम लोग धातु को यहाँ पे कॉपर मान के चले हैं एम को, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि एम धातु के परिष्करण में यानी कॉपर धातु के परिष्करण में, यहाँ उदाहरण लेकर के हम लोग सिर्फ समझ रहे हैं, ठीक है। तो एम धातु के परिष्करण में एनोड जो होगा, तो देखिए एनोड जो है वो कैसा है, अशुद्ध है, ठीक है। तो एम धातु का अशुद्ध होगा, जबकि कैथोड जो होगा वो पतली छड़ के रूप में होगा जो कि शुद्ध होगा, ठीक है। विद्युत अपघटन एम धातु का लवण विलयन होगा, यानी कि इसमें जो है जिस धातु का परिष्करण करना होता है उसी धातु का जो है लवणीय विलयन को लेना होता है, जैसे कि यहाँ पे कॉपर सल्फेट का लवण लिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग जो है करीब इस चैप्टर का आठ क्वेश्चन हम लोग कर लिए हैं, इसमें करीब सोलह क्वेश्चन है, तो हम लोग इसके बाद इसके आगे के वीडियो में हम लोग इसको करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं फिर हम लोग अगला वीडियो में।